नमस्कार दोस्तों, जब भी परिवार में कोई तीश त्युहार, विभा, जनम दिन जैसे खुशी, या फिर कोई दुर्गटना, मर्तिव जैसे दुख के पल आते हैं, तो उस ख़बर को अपने सभी दोस्तों, सगे संबंदियों के साथ, हम वाट्सअप, ट्वीटर, करते हैं, क्या आप जानते हैं, इस परकार की खबरों क्या कहते हैं, संदेश, जी हाँ, आज का हमारा विशय है, संदेश लेखन, मैं हूँ आपका दोस्त, रविंदर कुमार, चलिए इस विशय को इस्तार से जान लेते हैं, यह कोई नया विशय नहीं है, संदेश भेजने में टेलिफोन ने ले लिया। आधुनिक युग में इंटरनेट के माध्यम से वाट्साप, टुविटर, इंस्टाग्राम, फेस्बुक, आधी सोसल मीडिया प्लैटपॉर्म पर संदेश का आदान-परदान किया जाता है। चलिए जान लेते हैं कि संदेश का आर्थ क्या है। या खबर संदेश के जरिए दूसरे व्यक्ति तक पहुँचाता है। ये संदेश लिखित और मोखिक दोनों हो सकते हैं। ये सुखद और दुखद के साथ चाथ व्यक्तिकत वर सामूहिक भी हो सकते हैं। चलिए संदेश लेखन के परकार देख लेते हैं, आम तोर पर संदेश लेखन के दो परकार हैं, ओपचारिक और अनओपचारिक, ओपचारिक संदेश वे हैं जो कि किसी कमपनी या बैंक या व्यापारिक माध्यम के दवारा या फिर परधानमंत्री के दवारा राष्टर को दिये जाने वाले संदेश इसमें सामिल हैं दूसरा है अनौपचारिक संदेश इसमें अपने मित्रों सगे संभंदियों को किसी विशेश आउसर या त्योहार पर दिये जाने वाले संदेश सामिल हैं चलिए संदेश के तत्वों को देख लिकते हैं संदेश लेखन का जो विशय दिया गया है संदेश उसी पर निर्धारित होना चाहिए जैसे कि जनम दिन पर आधारित संदेश यदि हम लिख रहे हैं या भेज रहे हैं तो उसी से जुड़ी सब्दावली या सलोगन का प्रियोग किया जाना चाहिए जैसे तुम जीयो हजारों साल, साल के दिन हो पचास हजार संदेश लेखन की सब्दावली कम से कम वै प्रभावसाली होनी चाहिए भासा का प्रियोग ओपचारिक और अनौपचारिक संदेश के अनुरूप होना चाहिए यदि वह ओपचारिक है तो भासाई दक्सता होना अनिवारिय है रचनात्मक या स्रिजनात्मकता इसके लिए आप संदेश के अनुरूप, तुकबंदी, स्लोगन, दोहा या फिर कोई चितर आदी का प्रियोग कर सकते हैं ताकि आपके संदेश में रचनातमक्ता वैसरीजनातमक्ता दिखाई दे चलिए जान लेते हैं CBSC बोर्ड दोवारा दिये गए दिशा निर्देश के अनुसार हमें किन-किन बिंदों पर संदेश लेखन करना होगा नमबर एक सुबकामना जैसे कि जनम दिन, पदोनती, प्रिक्षा में सफलता आदी आवसरों पर हमें सुबकामना संदेश लिखने होगे नमबर दो परव वैत्योहार से जुड़े संदेश जैसे कि होली, दिवाली, दसहरा, इद, क्रिश्मिस आदी पर लिखे गए संदेश नमबर तिन, विशेश आवसरों पर लिखे गए संदेश जैसे कि विभा, हवन, यग, पूजापाट, भुकंप, तुफान या करोना जैसी महमारी या अनेक परकार की अन्याइ अवसरों पर भेजे गए संदेश, इसमें सामिल है चलिए जान लेते हैं कि संदेश लेखन के वक्त किन-किन बातों को ध्यान में रखना आवश्यक है नमबर एक, सबसे पहले संदेश को किसी सीमा रेखा, जैसे कि बॉक्स या गोले के अंदर लिखा जाना चाहिए नमबर दो, संदेश की सुरुवात में संदेश सब्द अवश्य लिखें, उसके बाद दिनांक वश्य में अवश्य लिखें नमबर तीन, मुख्य विश्य को कम से कम वपरभावसाली सब्दों में वरणन करें 4. अंत में संदेश लिखने वाले का नाम अवश्य लिखें 5. संदेश लेखन की सब्द सीमा 30 से 40 सब्दों के बीच होनी चाहिए 6. अगर चित्रों का उप्योग करना उचित लगे तो विश्य अनुसार किया जा सकता है 7. अगर सायरी, दोहे, सलोक या कविता की आवसकता हो तो प्रियोग कर सकते हैं 8. संदेश में रतनातमक्ता और स्रिजनातमक्ता होनी चाहिए 9. संदेश, सरल वे संक्षित सब्दों में परभावसाली वे विश्य के अनुरूप लिखा जाना आवश्यक है 10. विश्य के अनुसार रंगों का प्रियोग भी क्या जा सकता है 11. संदेश के अंदर इधर उधर की बाते ना लिखकर केवल विश्य वस्तु पर ध्यान देना अतियावश्यक है चलिए इसके कुछ उधारनों के माध्यम से हम इसे समझ लेते हैं यह एक उधारन आपको दिखाई दे रहा है पुत्र या पुत्री को जनम दिवस पर सुबकामना संदेश इसमें एक बोक्स बनाया गया है उपर जनम दिवस पर सुबकामना संदेश लिखा गया है फिर एक तुक बंदी लिखी गई है तुम जी हो हजारो साल, साल के दिन हो पचास हजार और फिर दिनांक लिखे गई है, जो कि बहुत जुरूरी है उसके नीचे समय दिया गया है फिर अभिवादन दिया गया है प्रिये बेटा अभिशेख फिर विशेवस्तु दि गई है आपको जनम दिन की हारदिक सुबकामना है आप दिरगाईयो हो, सवस्त रहें और जीवन में उन्नति के मारग पर अगरसर रहें यही मेरी इस वर्से प्रार्थना है नीचे लिखने वाले का नाम दिया गया है पूनम देवी आईए दूसरा उधारण देख लेते हैं यह उधारण है सवतंतर्दा दिवस पर देश वासियों के लिए सुबकामना संदेश इसमें भी बोक्स बनाया गया है उपर लिखाया सवतंतर्दा दिवस पर सुबकामना संदेश फिर एक तुक बंदी दी गई है मतवालों ने दिकुर्बानी तब आजादी पाई है आज फिर आजादी की वो सुब घड़ी आई है फिर दिनांक दिया गया है फिर समय दिया गया है और फिर विशेवस्तु दी गई है समस्त देशवासियों को सवतंतरता दिवस की हार्दिक सुग कामनाई आईए हम सब मिलकर देश की उन्नती, विकास या हम सवतंतरता को बनाए रखने का संकल्प लें नीचे लिखने वाले का नाम की जगए आप कैखागा लिख सकते हैं प्रिक्षाम यदि आप इसी प्रकार का कैखागा लिखेंगे तो आपको पूरे अंक दिये जाएंगे यहाँ पर आप देखें कि इसमें एक चित्र भी बनाया गया है जो इस संदेश को और भी आकरशक बना रहा है आप भी इस प्रकार का चित्र बना करके उसमें रंग भर करके अपने संदेश लिखन को आकरशक या रचनात्मक बना सकते हैं यह एक तीसरा उधारण है संक्रामक बिमारियों के परती लोगों को जागरुक करने हेतु संदेश इसमें भी बोक्स बनाया गया है आप ध्यान से देखे उपर लिखा जागरुकता संदेश खासने छीकने वा चूने से जो फैल जाए संक्रामक बिमारी वो कहलाए कितने अच्छे तरीके से यहां संक्रामक बिमारी किसे कहते हैं उसको तुकबंदी के दोवारा समझाया गया है फिर दिनांक दी गई है फिर समय दिया गया है और फिर विश्यवस्तु दी गई है कि हम किस परकार से लोगों को जागरुक कर सकते हैं प्रिये देश वासियो, संक्राम के बिमारियों से बचना है तो, रोगी के संपर्क से बचे, खांसते वैं छीखते समय, रुमाल का प्रियोग करें, मास्क पहने, साबुन में पानी से हाथ धोएं, लक्षन दिखने पर डाक्टर से चांच करवाएं, हम सब का एक हिनारा सवस् है देश हमारा, यहाँ पर फिर से तुक बंदी देदी है, और नीचे लिखने वाले का नाम, उसके स्तान पर कैख है लिखा गया है, चलिए एक और उधारन देख लेते हैं, यह उधारन है, बैंक द्वारा कराहक को भेजा गया धनराशी कटोती पर संदेश, उपर लिखा ह है, धनराशी कटोती संबंदी संदेश, बोक्स के अंदर यह पूरा संदेश लिखा गया है, दिनांक, समय, फिर प्रिये खाता धारक, आपके खाता संख्या, यहाँ पर आप खाता संख्या के बारे में आप जानते हैं कि पिछले दो या तीन अंखी दिये जाते हैं, तो आ आपने खाता संख्या को परदर्शित कर सकते हैं, से रुपिये 15,000 निश्कासित किये गए हैं, यानि निकाल लिए गए हैं, आपके खाते में कुल जमाराशी रुपिये 10,000 उपलब्ध है, विजिया बैंक, यहाँ पर आप कया खया कया बैंक भी लिख सकते हैं, अगला पिर लिखा है सुबकामना संदेश, फिर दिनांग, फिर समय, प्रिये जस्वीर, आज सुबह के समाचार पत्र को देखकर पता चला कि तुम्हारी टीम ने स्वन पदक हासिल किया है, और तुम्हारे अच्छे परदर्शन के कारण तुम्हारा चैन भारतिय टीम में कर लिय गया है, तुम्हारी मेहनत रंग लाई, आगे चलकर तुम देश का नाम रोशन करोगे, हम सब की ओर से बहुत बहुत सुबकामना है, नीचे लिखने वाले के स्तान पर क्या खै गया है, इस परकार आप ये अच्छा संदेश लिखन कर सकते हैं, आसा है आपको यह वीशे सम आज आ गया होगा, यदि आपके मन में कोई प्रसन उठता है, तो इसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, इसे के साथ मैं आप से भी दालेना चाहता हूं, नमस्कार, धन्यवाद, जैहिए